ये हैं अम्रिसर की रहने वाली जुकप्रीत कौर जुकप्रीत ने बारवी के बाद पढ़ाई छोड़ दी कारण था परिवार की आर्थिक तंगी अब वो कुछ करना चाहती थी लेकिन गुर्प्रीत को समझ में नहीं आ रहा था कि क्या करे जुकप्रीत से मिलती जुलती कहानी थी अम्रिसर की रहने वाली आशा देवी की अकेले पती की कमाई से तीन तीन बच्चों की पढ़ाई और खर का खर्च चलाना मुश्किल हो रहा था उस पर बीमार सास की दवाई का खर्च अलग से जुकप्रीत और आशा देवी के अंदर चाहतो थी कुछ करने की लेकिन उन्हें ये समझ में नहीं आ रहा था कि ऐसा क्या किया जाए जिससे उनकी आर्थिक परिशानिया दूर हो सकें जब इन दोनों को प्रधान मंत्री कौशल विकास योजना की जानकारी मिली जा रहे जॉब रोल सेल्फ इंप्लाइट टेलर में प्रशिक्षन प्राप्त किया प्रशिक्षन लेने के बाद इन्होंने अपने घर पर ही सिलाई का काम करना शुरू किया जुकप्रीत आज अपने पैरों पर खड़ी है और ठीक ठाक कमा लेती है आशा देवी की तुमानो इस हुनर प्रशिक्षन से जिन्दिगी ही बदल गई हम दोनों अब करती हैं अब मुश्किले नहीं आई हैं अब बाहर के खर्चे वो उठा लेती हैं गर के मैं उठा लेती हूं बच्चों की फीसे भी चल जाती है परदान मंत्री जी ने नव भारत का निर्मान करो आओ कुछ काम करो उन बच्चों के लिए जो बे रोजगारी की और बढ़ रहे थे उनको रोजगार दिलाने के लिए ये बहुत ये कच्छी स्कीम है कौशल प्रशिक्षन हसिल करके अपने पैरो पर खड़े होने की सफल दास्तान करन की भी है बारवी के बाद करन ने भी कौशल प्रशिक्षन हसिल किया आज उनके बनाए डिजाइनर सूट सभी को पसंद आते हैं जिससे इनका काम भी अच्छा चलता है हुनर के विकास से जिन्दगी की मुश्किले कम हो सकती है इसी का जीता जाकता उधारन है ये युवा जिन्होंने सरकार की प्रधान मंत्री कौशल विकास योजना का लाब उठा कर अपनी जिन्दगी को विकास की रह पर मोड़ा है हमारे सारे एपिसोड देखने के लिए विजिट कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल आपकी बात को दोस्तों अगर आप हुनर्मन बनना चाहते हैं और स्किल डेवलप्मेंट के कोर्सेस करना चाहते हैं तो इस नमबर पर संपर्ख कीजिए साथ ही साथ आप नैशनल स्किल डेवलप्मेंट कॉर्पोरेशन के वेबसाइट पर भी लॉगिन कर सकते हैं